मेरे पैरे देश्वासियों नमस्कार आज के दिन का पूरे देश को बेश सबरी से इंतजार रहा है कितने मैनों से देश के हर घर में बच्चे, बूडे, जवान, सभी की जुबान पर यही सवाल था कि कोरोना की वैक्सिन कब आएगी तो अब कोरोना की वैक्सिन आ गई है, बहुत कम समय में आ गई है अब से कुछी मिनिट बाद भारत में दुनिया का सबसे बड़ा टीका करम भ्यान शुरू होने जा रहा है मैं सभी देशवासियों को इसके लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ आज वो वेज्ञानिक वैक्सिन रिसर्च से जुड़े अनेकों लोग विशेस रुप से प्रसंसा के हकदार है जो बीते कई महिनों से कोरोना के खिलाब वैक्सिन बनाने में जूटे थे दिन रात जूटे थे ना उन्होंने त्योहार देखा है ना उन्होंने दिन देखा है ना उन्होंने रात देखी है आम तौर पर एक वैक्सिन बनाने में बर्सों लग जाते हैं लेकिन इतने कम समय में एक नहीं दो-दो मेड इन इंडिया वैक्सिन तयार हुई है इतना ही नहीं कई और वैक्सिन पर भी काम तेज गती से चल रहा है ये भारत के सामर्थ, भारत की वैज्यानिक दक्षता, भारत के टैलेंट का जीता जाकता सबूत है ऐसी ही उपलब्दियों के लिए राष्ट कभी रामधारिशी दिनकरजी ने कहां था मानव, मानव जब जोड लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है भायों और भेनों, भारत का टीका करान अभियान बहुत ही मानविय और महत्वपूर सिद्धानतों पर आधारित है जिसे सबसे ज़्यादा जरूरी है, उसे सबसे पहले करोना का टीका लगेगा जिसे कोरोना संक्रमन का रिक्स्क सबसे जादा है उसे पहले टीका लगेगा जो हमारे डॉक्टर्स हैं नर्सेश हैं अस्पताल में सफाई कर्मी हैं मेडिकल पेरामेडिकल स्टाफ हैं वो करोना की वैक्सिन के सबसे पहले हकदार है चाहे वो सरकारी अस्पताल में हो या फिर प्राइवेट में सभी को ये वैक्सिन प्राफिक्ता पर लगेगी इसके बाद उन लोगों को टिका लगाया जाएगा जिन पर जरूरी सेवाओं और देश की रक्षा या कानूर ववस्ता की जिम्मेदारी है जैसे हमारे सुरक्षा बल हो गए, पुलीस कर्मी हो गए, फायर ब्रिगेड के लोग हो गए, सफाई कर्मचारी हो गए इन सभी को ये वैक्सिन प्रात्मिक्ता पर लगेगी और मैंने जैसा पहले भी कहा है इनकी संख्या करीब करीब तीन करोड होती है इन सभी के वैक्सिनेशन का खर्च भारत सरकार बारा उठाया जाएगा साथियों, इस टीका करण अभ्यान की पुक्ता तैयारियों के लिए राज्य सरकारों के सहयोग से देश के कोने कोने में ट्रायल्स किये गए हैं, ड्राय रंस हुए हैं, विशेश तोर पर बनाये गए कोविन डिजिटल प्लेटफोर्म में टीका करण के लिए रेजिस्ट्रेशन से लेकर ट्रेकिंग तक की व्यवस्ता है, आपको पहला टीका लगने के बाद दूसरी डोज कब लगेगी, इसकी जानकरी भी आपके फोन पर दी जाएगी, और मैं सभी देशवासियों को ये बात फिर याद दिलाना चाहता हूँ, कि कोरोना वैक्सिन की दो डोज लगनी बहुत जरूरी है, एक डोज ले लिया और फिर भूल गए, ऐसे गलती मत करना, और जैसा एक्सपर्ट कह रहे हैं, पहली और दूसरी डोज के बीच लगभग एक महने का अंतराल भी रखा जाएगा, आपको ये भी याद रखना है, कि दूसरी डोज लगाने के दो हफ्ते बाद ही, आपके शरीर में कोरोना के विरूद जरूरी शक्ति विक्सित हो पाएगी, इसलिए टीका लगते ही, आप असावधानी बरतने लगें, मास निकाल कर रख दें, दोगज की दूरी भूल जाएं, ये सब मत करिएगा, मैं प्रासना करता हूँ, मत करिएगा, और मैं आपको एक और चीज, बहुत आगरत से कहना चाहता हूँ, जिस तरह धैरिये के साथ, आपने कोरोना का मुकाबला किया, वैसे ही धैरिया, अब वेक्सिनेशन के समय भी दिखाना है, साथियों, इतिहास में, इस प्रकार का, और इतने बड़े स्तर का टिका करना भ्यान, पहले कभी नहीं चलाया गया है, ये भ्यान कितना बड़ा है, इसका अंदाज, आप सिर्फ पहले चरण से ही लगा सकते हैं, दुनिया के सो से भी जादा ऐसे देश हैं, जिनकी संख्या तीन करोड से कम है, और भारत वेक्सिनेशन के अपने पहले चरण में ही, तीन करोड लोगों का टिका करन कर रहा है, दूसरे चरण में हमें इसको तीस करोड की संख्या तक ले जाना है, जो बुजूर्ग हैं, जो गंभीर बिमारी से ग्रस्त हैं, उन्हें वो अगले चरण वाले चरण में टिका लगेगा, आप कल्पना कर सकते हैं, तीस करोड की आबादी से उपर के दुनिया के सिरफ तीन ही देश हैं, खुद भारत, चीन और अमेरिका, और कोई भी देश ऐसा नहीं है, जिनकी आबादी इन से ज़्यादा हो, इसलिए भारत का टिका करन अभ्यान इतना बड़ा है, और इसलिए ये अभ्यान भारत के सामर्थ को दिखाता है, और मैं देश वाजियों को एक और बात कहना चाहता हूँ, हमारे वैज्ञानिक, हमारे एक्सपर्स, जब दोनों मेड इन इंडिया वैक्सिन की सुरक्षा और अप्रभाव को लेकर आस्वस्त हुए, तभी उन्होंने इसके इमर्जेंसी उप्योग की अनुमती दी है, इसलिए देश वाजियों को किसी भी तह के प्रपेगंडा, अफ़ाएं दूस प्रचार से बच कर रहना है, साथियों, भारत के वैक्सिन वैज्ञानिक, हमारा मेडिकल सिस्टिम, भारत की प्रक्रिया की पूरे विश्व में बहुत विश्वस नेता है, और पहले से हैं, हमने विश्वास अपने ट्रेक रिकॉर्ड से हासिल किया है, मेरे प्यारे देश वास्चों, हर हिंदुस्तान इस बात का गर्व करेगा, कि दुनिया भर के करीब साथ प्रतिशत बच्चों को, जो जीवन रक्षक टीके लगते हैं, वो भारत में ही बनते हैं, भारत की सक्त वैज्ञानिक पक्रियाओं से ही होकर के गुजरते हैं, भारत के वैज्ञानिकों को, और वैक्सिन से जुड़ी हमारी विश्वसग्यता पर, दुनिया का इविश्वास, मेड इन इंडिया कोरोना वैक्सिन में और मजबुद होने वाला है। इसकी कुछ और खास बाते हैं, जो आज मैं देश्वास्यों को जुरूर बताना चाहता हूं। ये भारतिय वैक्सिन विदेशी वैक्सिनों की तुन्ना में बहुत सस्ती हैं और इनका उप्योग भी उतना ही आसान है। विदेश में तो कुछ वैक्सिन ऐसी हैं, जिसकी एक डोज पांच हजार रुपिया तक में हैं और जिसे माइनस सेवन्टी डिग्री तापमान में फ्रीज में रखना होता है। माइनस सेवन्टी डिग्री वहीं भारत की वैक्सिन ऐसी तक्रीक पर बनाई यही हैं, जो भारत में बर्सों से ट्राइड और टेस्टेड है। इप वैक्सिन स्टोरेज से लेकर ट्रांस्पोर्स्टेशन तक भारतियस ठीतियों और परिस्तियों के अनुकूल है। यही वैक्सिन अब भारत को कोरोना के खिलाब लड़ाई में निरनायक जीत दिलाएगी।